मूल अंक तीन का श्वामी ग्रह द्रस्वति जिप्टर है जन्म तारिश तीन, बारह, शताइस ओर तीश दिशिष्ट समय उनीश फरवारी से 20 मार्च तक मूल अंक तीन का व्यक्ति शाशी, शक्ती, दिर्टा का पहचान है यह अंक श्रम का परतिश्ठा पक तथा शंघर्ष का जीवन उदाहरन कहा जा सकता है इस अंक में जल्म लेने वाले व्यक्ति को पगपग पर शंघर्ष करना परता है नमबर एक, अपने विचारों के अभिव्यक्त करने में ये खुशल होते हैं, अपनी भावनाओं एबं विचारों का जिस उत्तम लिती से दिग दर्शन करा सकते हैं, वे अन्य कम होते हैं जुआवर के सभेशातियों भावियों बहनों, आज मैं मुलंग तीन से संबंधित देखतियों पर दे रहा हूं मुलंग तीन बारे ब्यक्ति ध्रव संग्रह कठीनता से करते हैं, प्रिसम करने कमाने मेवे दीन रात लारातार मेहनत में लगे रहते हैं परन्तु जितना भी कमाते हैं उए ब्यक्ति हो जाता है, धन संग्रह करने की अस्थिती कम ही दिखाई देता है ग्रहसपति से प्रभावित व्यक्ति श्वार्थ की भावनाय इनमें विशेश होती हैं, काम परने पर विरोधी से मिल जाते हैं और काम निकलने पर छिटका देते हैं, नहीं छिटकाते देर लबता है, ऐसे व्यक्ति की महत्व कांचाएं बड़ी होती हैं, शिखर अति शिखर उनति करने की सिखर पर पहुंच जाऊं, यहीं इनकी महत्व कांचा होता है, छोटे पदों, छोटे कोश, छोटे कार्ज ने पसंद नहीं होता हैं, नमबर दो, शंबंधित, रख्थ से संबंधित व्यक्ति एबं भाई से इन्हें विशेश लाव नहीं होता, यह बात अलग है कि लचीले सभाव के कारण ए निभा जाते हैं, परन्तु फिर भी परिवारिक घनिष्टा में शंदेह रहता है, नमबर तीन, यह देख्ति जरासा भी मुचा पद या प्रहे परभक्त्व मिले तो वह स्वक्षा, चारिता की ओर बर्धने लगता है, पर इनके साथ ही वे बुद्धिमान, इमानदारी एबं उदाय हिदय होते हैं, इनके प्रधानग्रह ब्रहस्पति है, जो कि शाहश श्रम शक्ति के अतिरिक्त विद्या ज्यान धर्म का भी परतीक है, अंक तीन बाले व्यक्ति के लिए शुब तारीख परतेक महिना के तीन, बारह, एकीस और तीस माने जाते हैं, शुब रत्न पोखराज है, शुब देपता विश्नु है, इनके उपासना से सिख्र कार्ज शिद्धी में सहायक होता है, शुब ब्रत पुर्निमा का ब्रत करना चाहिए, इनका शुब वर्स आपके जीवन में पड़िवर्तन शील वर्स तीन, बारह, एकीस, तेंतिस, चतिस, अर्तालिस, शंतावन, छियासट और पच्छतर तथा चारासी है, उन्नत स्रेश्ट एवं भाग बर्धक है, मैं अपने बानी को यहीं विराम देता हूँ, बहुत बहुत शाधुबाद, शुब कामनाए, जय हिंद, जय भारत, जय बिहार, जय मितला,